आइए बात करते हैं uttar pradesh की, जहां पर कोरोना के मामलों में काफी हद तक काबू तो पा लिया गया है, लेकिन सरकार कई जोन में बांटकर कुछ छूट दे सकती है, ये खबर मिल रही है। लेकिन केंद्र के फैसले का इंतजार उसे अभी भी है।
कोरोना संक्रमण को रोकना, हर हाल में रोकना, इसके लिए मेडिकल टीम को बचाना, डॉक्टर हैं, पैरामेडिक्स हैं, नर्सिंग का स्टाफ है, जितने टेक्नीशियंस हैं, इनको सुरक्षित रखते हुए कैसे हम इनको प्रशिक्षित करें, कैसे हम इन्हें पर्सनल प्रोटेक्शन के इक्विपमेंट उपलब्ध करा करके इमरजेंसी सेवाएं, स्वास्थ्य मंत्री की अध्यक्षता की कमेटी इस पर कार्य करके त्वरित रूप से इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा सकेगी। इस पर वह कमेटी यह कमेटी कार्य करेगी। सभी मंत्रियों से इस बारे में कहा जा गया है कि 15 अप्रैल से वे अपने कार्यालयों में बैठें, सामान्य कामकाज को निपटाएं, अपने प्रभारी जनपदों में जो वहां पे शासन से जुड़ी हुई केंद्र और प्रदेश सरकार की गरीब कल्याणकारी योजनाएं हैं, इनकी मॉनिटरिंग करने के साथ साथ विभागीय कार्यों को संपादित करने की व्यवस्था करें। लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग, इसका अनुपालन हर हाल में हो, इसको हम लोग इसको लागू कर सकें। और सभी धर्म गुरुओं से भी मेरी अपील होगी कि कोई पर्व और त्यौहार पब्लिक फंक्शन न हो, कोई सामूहिक आयोजन न हो, क्योंकि ये आयोजन बीमारी और संक्रमण को बढ़ा सकता है। इस दृष्टि से इसके बारे में भी किया गया है।
तो मुख्यमंत्री को आपने सुना कि किस तरह के इंतजामों की व्यवस्था अभी तक हुई है, लेकिन आइए आपको सीधे इस वक्त लिए चलते हैं लखनऊ, वहां पर कुमार अभिषेक मौजूद हैं इस वक्त। कुमार, इस वक्त सबके जहन में सवाल यही है कि 14 अप्रैल के बाद क्या सूरत होगी, लेकिन इस तरह की खबरें भी मिल रही हैं कि सरकार कुछ रियायतों के साथ इस लॉकडाउन को आगे बढ़ा सकती है, जिसमें जरूरी सेवाएं या फिर थोड़ी बहुत राहत जो कामगार हैं उन्हें मिल सके। क्या खबरें आप तक पहुंच रही हैं? आने वाले दिनों की तस्वीर uttar pradesh में क्या हो सकती है?
मीनाक्षी देखिए, मुख्यमंत्री ने साफ कर दिया है कि जैसे ही प्रधानमंत्री ऐलान करेंगे उसी आधार पर uttar pradesh की सरकार बढ़ेगी। लेकिन निश्चित तौर पर तैयारी पूरी दिखाई दे रही है कि 15 तारीख से किस तरीके का रिलैक्सेशन होगा। मुख्यमंत्री ने खुद कहा है कि जो निर्माण संबंधी चीजें हैं, जो चिकित्सा संबंधी चीजें हैं, जो कृषि संबंधी जो जितने कार्य हैं, वो तमाम कार्यों में कहीं ना कहीं कमेटी बना दी गई है और ये सारे लोग एक तरीके से अपना कार्य शुरू कर देंगे। सारे मंत्रियों को उनके विभागों के काम दे दिए गए हैं, बांट दिए गए हैं। फिलहाल मैं आपको ये इलाका भी दिखा दूं जहां पर इस वक्त खड़ा हूं मैं कि आ, किस तरह के हालात अब भी हैं, क्योंकि अब एक दिन में ये लॉकडाउन खत्म होने वाला है। लेकिन दूसरी तरफ एक आपको बताता चलूं कि कुछ रियायतें लगभग तय की जा चुकी हैं, जिसमें होम डिलीवरी जो रेस्टोरेंट के होने हैं वो वो तय हो चुकी है। जो मछली को खोला गया है कि लोग मछली को अपने घरों तक होम डिलीवरी से मंगा सकते हैं। लेकिन निश्चित तौर पर बहुत सारी रियायतें हैं।